Hello friends, so we are back with another video और आज हम लोग बात करने वाले हैं कि हम लोग को CBSC class 10 के लिए क्या इसे पढ़ना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए तो बहुत सारे friends की demand आ रही थी, उनोंने मुझे बोला, message कर रहे हैं कि किस chapter में हमें क्या पढ़ना चाहिए, कि subject के हमें कैसे जारी कर रही चाहिए, जिससे कि हम maximum marks अपना maximum output रचीव कर सकते हैं तो मैंने आप लोग अगल एक time नाये, तो इसको देख लाता है एक बार सबसे पहला हमारा हम 4 topics के उपर बात करेंगे, Math, SSD, Science and English मैं language को touch नहीं कर रहा हूँ कि वह सबके बास अलग होती है, किसी के बास Sanskrit है, किसी के बास Hindi है and किसी के बास French है, तो आप लोग अपने हिसाब से देखें and आज हम लोग सिरफ चाहट बारे में बात करने माले हैं सबसे पहले friends हम English के बारे में बात कर रहेते हैं English में सबसे benefit यह है कि एक कोशिन में ज्यादा bulky marks मिल रहे हैं मतलब ऐसे कोशिन निया कि एक एक मार्क के बहुत सारी कोशिन आ रहे हैं वो कर्टतर एडिंग सेक्षिन में उसमें दो कोशन आते हैं स्टोरी एंड लेटर अगर आप उन दोने मांस प्रिकर लेंगे तो आपके एडिंग मांस तो कहीं नहीं है तो कि मैं आपको बता रहा हूं बोड़ वाले जो एक्जामेर्स होते हैं इतने पेपर्स फोड़े चक कहने के लिए और सिरफ चार घंटे होते हैं उनकी माव में सिरफ दो चीज़ बता यह कि इस पेपर को चएकर करके मुझे पैसे मिल रहे है और जल्दे सी यल्दी मैं पेपर्स को खटके घष जाओं तो सिरफ दो चीजी चेक करते हैं कि फॉर्मार्ट में दलती तो नहीं है और आपकी स्पैलिंग में कोई मिस्टेक तो नहीं है वरना तो सबके विवेज अलग होते हैं तो उसने मांक्स दे़त है अगर आपको फॉर्मार्ट गलत है तो यह टीचर के बोलता है कि आप फॉर्माट लिगता आपको 2 मॉक्स मल जाएंगे वह बात थीक है बट अगर आपको फॉर्माट गलत है तो एल्जाम उता है कि बच्चे को फॉर्माट इन्हाता तो वह नीचे का लिखा हुआ उसने वह फॉर्माट देके पूरा काट तर 0 मिल जाता है डारेक्ट तो आप इस तीस को समझिए उसके बाद हमारा आज देते है शोली रैटिंग के उपर में 2 चीज़े होती है एक दो पर हमेरे टाइटल टाइटल को आप मिशा लास्ट में रखिये तो हमनों टाइटल की बात कर रहे थे टाइटल क्या करते हैं बहुत सारे फ्रेंट्स की लास्ट के लिए छोड़ देते हैं और फिर लिखना भूल जाते हैं और मैं आपको बैस करूँ कि टाइटल को लास्ट में ही लिखिये क्योंकि आपको नहीं पता कि आप सोरी को कहां पर जाते लिए जाते कहां पर twist कर देंगे तो आपका टाइटल आल्टर हो सकता है टाइटल को सिर्फ 3-4 वर्ट्स कहीं रखे तो उसके लावब जाते कुछ हैने सोरी राटिंग में उसके एक में प्रोब्लम होनीती है वर्ना को सबकिया कि कि we happy happy होते है बूरी स्टोरी खञ़ेपम कर दीते है एक प्रोब्लम होनीती पिए जिसके अराउंट स्टोरी रिवॉल्फ करे तो उसके हसादसे हम लोग स्टोरी को लर्शेक्रट करते है तो हमारा यह तो story and letter का हो गया है हमारा नएक सबसे important section आयते है वो reading section है friends उसमें भी क्योंकि हमें पता निये कैसा देने वाला है board उसमें कैसे question रहेंगी कैसी vocabulary आएगी समसे पहले चीज़ तो fancy vocabulary ना use करें कि हमको निए पता कि board का examiner कैसे है कि उसको भी वो इस vocabulary ना आती हो और वो बोल दे कि बच्छों तो फागर उना रहे है card marks ऐसा मुहदार होता है आप लोग पी समझते है इस बात को जादा fancy vocabulary ना use करें normal vocabulary उस करें और अच्छे से अच्छा करने कोशिट करें and reading section में तो हमको पैदा है कैसे करना है बस questions बढ़के answer देने होते है regular and आपको उसाज़ा तो practice करने ची है 10-year papers अगर आप कर लेंगे तो आपको confidence आज़ाए कि board कैसा देता है paper किस difficulty को लेवल देता है हो तो उसकी साब समको कैसे prepare करना है next section friends हमारा literature section आयता है literature के अंदर हमारा क्या है उसके अंदर आपको साइज अपने पढ़े में सबकी summary आपको पता है सबको आपको question answers पता है तो आप बहुत easily कर पाएंगे full marks में अथियक कर सकते हैं grammar के अंदर मैं यह कहूंगा कि आप previous study paper या फिर कहीं सी practice paper बहुत सारी sites में मिल जाएंगे उनमें से आप practice करेंगे तो आपको बहुत confidence का level आएगा कि आप यह में कर सकता हूं आप बाल पर पढ़िये बाल पर पढ़िये exam के अंदर तो इस आपको पता है कि यहाँ पे लती है यहाँ पे लती है editing commission के में बात को है and friends last but not the least हमारा जिन novel वाला है उसमें हमारा पस दो novel है classes में एक तो है diary of a young girl ठीक है जो की Anna Frankie है and second हावाली है हमारी story of my life vages of heron killer of course तो इसमें आपको क्या करने है 200-250 words कहां सा लिखने है अब मैं आपको advise करमा कि आप एक ending एक perfect ending और एक perfect beginning आप prepare कर लिजे आप Wikipedia खोलिया आप पहंसरी खोलिया आप general चीजे खोलिये और बुक के बारे में अच्छी चीजे कि like अगर मैं story of her life के बात करता हूं story of her life was published in 1903 and it is by the most famous person Helen Keller and तो आप ऐसा से कर्थी कुछ प्सांस से लाइन आप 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 प्रणे का मन करो उसका आप ऐसी लाइन से लिखने कुछ तो friends English का प्रेपर इस तरह की से प्रिपेर कर सकते हैं अगला हम section बात करते हैं SST के बारे में SST के लिए नदर हमारे friends 4 sections होते हैं 1 marker, 2 marker, 3 marker and 5 markers तो हमको accordingly प्लान करना पड़ेगा कि हम कितना लिखे हमें 1 mark में जादा नहीं में लिखने वाले हैं क्योंकि एक ही mark मिलना है obviously और 5 marks में हमको कम नहीं लिखना क्योंकि उसके अगर 5 marks मिलने वाले है तो बहुत important चीज है आपको एक comparative study दाता हो कि कितना लिखना चीज है हर एक्जाम के लिए तो मैंने आप लोगिल स्टीट रप्रेपर करकर रखिया है बोर्ड की सीट ऐसी है तो आप यहां पर सबसे पहले चीज तो आप करिए तो बहुत सोरेंट्स नहीं करते है इंप्रेशन के लिए एक margin बनाईए यहां पर बहुत ज्यादा margin बनाईए बोर्ड में पहले से बना होता है अगर बोर्ड में ना बना हो तो बना हो तो आप क्या खरिए एक additional चीज के लिए आप एक पतला margin और बनाईए जैसे आप points रिखते हैं तो 1,2,3,4 उस margin के लिए वह जादा clutter नहीं होगा आपके text के साथ और आप इधर के साइड बिलकुल एक पतला सा मतलब जादा मोटा नहीं वह गंदना बेजन पड़ते हैं कि बच्चा जगा कम कर रहा है बिलकुल इतना सा margin आये वह safety के लिए यहोगी board के transportation के अंदर अब उसकी safety के लिए अब उसकी safety के लिए friends कभी भी first line से आप ना लिखे और यहाँ पेज़वा की जगब में हमको नहीं लिखना है सबसे पहरी चिस्ट आपको यह दिमाक में रखने होगी friends कि आपने pay करें बोर्ड का वेपर जाने के लिए मतलब एक pick में आपको दो या तीन question आजाएगे और friends सबसे main से आपको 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 करनी है उन दोनों question से बिखना एक vertical line switch देनी है pencil यह margin pencil देनी है और यह pencil देनी है जहाँ पर अगर आपका examiner को आपका दिखे जाना है कि आर बच्चे ने effort करा वे तो उसको additional marks देने का मन करेगा कि तो हमारा यह था additional marks देने का मन करेगा तक क्योंकि उनको दिखे आक यह बच्चे ने effort करे रहा है paper में कुछ additional चीज़ा करे हैं जो बहुत बच्चे नहीं करते हैं तो यह बच्चा को special है यह बच्चे ने पढ़ाई करे है बच्चे ने preparation करे है तो एडिशन marks देंगे जितना उनको neat लएगा यह जिनकी heading अच्छी है उनको एक advantage मिलता है बड़ जिनकी heading अच्छी नहीं है वो भी paper neat करेंगे तो बहुत अच्छी बात है मतलब spacing properly करेंगे खुला हुले लिखेंगे पेपर नहीं बच जाएंगे ज्यादा समझ रहना आप क्या करने जा रहा हूँ तो वैसे करेंगे तो पेपर में बहुत अच्छा impression आता है आप one marker इतने इतने करिए next हमारे जो आज आते हैं वह हमारे हमारे हैंटा है जो आपको 3 mark से पेपर है 3 mark में आपका इतना आते है 3 mark में आप इतना लिखें 4-5 stuff of a page इतना कर लिखें और आगे vertical line डाल देजे और बाकी का paper इतना जो बचे खाले छोड़े देजे उससे एक तो paper में feeling nice लगती है आप लाइन बनाई है आप शुरू में अच्छी से line लिखे पूरे अगर 3 mark का है तो आप 3-4 points रहने कोश्ट करेए आपको सबसे make चीजे आपको हर एक question में example डालें जितने example है चारे डाल दीजे आपको जाधात example देने ताकि लगे कि शेरफ बच्चे ने थोरी नहीं जानी भी उसको सारे application भी बता है next up front हमारा 5 mark paper है 5 marks के लिए आपको क्या करने है एक प्रिष्टो पूरा लिखता ही है यसे आप 2 line चोड़ देंगे तो यहां से लेगे आपको यहां तक introduction लिखना है थोड़ा quote लिख देंगे इसके बाद हर point पीस में 1-1 line की 2-2 line की spacing करने है 1-1 point लिखने एक से explain करके तो आपको यहां पर 3-4 point आएंगे यहां पर 5 point आएंगे और 5 mark question में आपको conclusion जरूर लिखना है कि does this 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 hence this this finally lastly तो आप इतना वो लिख देंगे 2 page में आपका 1-5 mark का राना चीए examiner पर इतना अच्छे impression पढ़ेगा उस चीज़का कि वह बहुत खुशू होगा और अच्छे से marks देगा फिर next summer subject आ रहा है कि SST में आपको इतना करेंगे साथ भी analysis करते हैं तो आपको पज़े ज़िए क्या करते हैं history कम आप तो बहुत असान ही geography में भी कुश में में चीज़े हैं 5 में से 3 तो करने हैं तो वह कर लें बहुत असानी से तो हमारा ये तो SST का कवर हो चुका है अगला हमारा है science देखो friends science का क्या है कि अगर आपने preparation करिये आपने NCRD बढ़िये पूरे example करें आपने को sample papers करें इस साल का CBSE paper लास्टेर का CBSE paper ये आपको में चीज़े हैं तो आपको कहने चाहिए में चीज़े है तो मैं friends Diagrams सबसे पहले चीज़ तो इस स्कूल वाले Diagrams में बहुत सारे marks काटते हैं ये मैं जानता हूँ और वो लोग इसले काटते हैं कि बच्चा बोड के लिए और अच्छे से अच्छे Diagram बना करा है या देखो बोड के अंतर ऐसे नहीं होता कि chemistry paper रख चेक हो रहा आपके chemistry paper बया को मिल जाएगा bio teacher को, chemistry को मिल जाएगा physics को मिल जाएगा उनके पास एक answer की होगी अगर आपने वो लिखा है keyword तो मैंस मेलेगे, नहीं तो रहीं मिलेगे उनको मतलब है कि आपने Diagram में representation करें के नहीं सकता है कि चा हो रहा है वहाँ पे तो यह होता है Diagram में motive हमारे में आप उनको neatly बनाएए आप उनको जाए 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 प्रैप्टिस करिये कि मैंने देखा है कि NCRT के बुक में हमारे बुक में बुक बुक 65 Diagrams हैं जन में से सिरफ top 10 ही मलब कह सकता हूँ सारे Diagrams आ सकते है कोई भी ऐसा Diagram नहीं जो पितर बोट ने नहाँ पूछाओ तो आप उनको support अच्छे से practice करिये ठीक है तो सबसे पहले यार आप Diagram को title देजिए लाइक लोग excretory system मनाया human excretory system मीचे लिखिये ज़रूर उस Diagram को एक box में करिये जिससे की अच्छी ही presentation है और अब सारे labeling करिये उसकी labeling कैसे होनी चीए scale से pencil से यहां करिये यहां पर लिखिये capital में और सिर्फ एक साइट पर labeling करिये दूसरे साइट labeling ना करे एक साइट पर labeling नेजए title पूरा box में बहुत अच्छा नीज diagram लगता है सबसे मारे top 10 diagram में आपको पुझा दू मजब top 10 diagram में लगता है क्या आसकती है सबसे पर दो eye confidence eye confidence eye confidence vision defects coming to chemistry chemistry में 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 मिसल मिसल formation बहुत बार आचका है और इस बार भी आने के उमीड है और नेक्स बार में हमारा एक तो excitry system respirator system heart card diagram बहुत कम देते हैं बहुत rarely देते हैं और आप समझ सकते हैं कि मैं आपको आना चाहिए heart card diagram और brain card diagram कम आते हैं बढ़ आपको आना चाहिए क्योंकि आप तो कुछ भी सकते हैं और next में हमारा आज आजए जन्त के बारे में आप बताया सकते हैं और reproductive system पे asexual reproduction के सारे important है और vegetative propagation बहुत लोग में सकते हैं but यह सबसे जादे important है asexual reproduction में और sexual reproduction में हमारे सारे diagram ने next day friends heritage evolution में वो cross बनाने आपने चाहिए और last day 2 chapter के अंदर आपको सारे food chain है, food depth है, food pyramids वो आपको ग्राना आपकी कैसे energy transfer होती है 10% rocket through science में हमारा main diagram करी खेल है और दूसरी चीज चीज है हमारी practical skills 12 marks के आते हैं 12 number के बिल्कुल free marks आपके बहुत दर आपके बारा में से बारा में से बारा आ जाए तो आप यह marks आपने पके करिए कि 20 marks हो में बता है कि आप हमारे ready है बागी में मेनद करके ज्यादा marks घानी गोज़ करेंगे तो यह था हमारा science का अब चलते चलते है math के उपर Maths के अंदर सबसे में चीज क्या करने आपको NCRT फोकुस करने NCRT से आपकर 80 में से आपकर marks है तो उनको 65 नमबर का बहुत असार paper होता है 10 नमबर का यह average paper होता है जो बच्चे थोड़ा फक करेगा आपको तो वो कर सकता है और 5 नमबर का यह paper ऐसे काऊंगा तो 7 तो 8 marks का paper ऐसे काऊंगा जो कि आपकर आपकर को average बच्चों से differentiate करता है बिलकुल high intellect का बच्चा यह उसको कर सकता है और बाकी वाला नहीं कर सकता तो अगर आप एक high level के student है तो आपको वह ले question कर सकते है बट अगर average वाले हैं तो आपको जादा जादा बिंबर यह नहीं कुछ करनी है match केंदेर कोई भी question छोड़ के मताना सारे question attempt करना कुछ भी करना वड़े LHS equal to RHS करना नहीं हो रहा multiplying LHS पर 0,0 RHS पर 0,0 but question को खतम करके आना start करके आना वरना कई पार एफ़े होता कि board के question गलग आते है अगर attempt नहीं करा तो यह 0 ही मिलेगा यह कुछ तो देके जाएगा आधा नंबर एक नंबर कुछ तो मिलेगा जो भी मिलेगा bonus यह हो attempt जूर करके आना given to prove, figure सबके नंबर है step marking बहुत होगी यह बर बर के नंबर मिलने वाले है तो आप माज के दर आपको यह सारे शीज़े करने है construction को कोशन पकाने वाले है यह probability के 2 कोशन यह एक चीज़ मेरी tip है कि जैसे यह हमारी suite है आपका maps कार पर शुरूवा सबसे परदे तो बड़ा-बड़ा section लिखे section A, section B, section 3 बड़ा-बड़ा underline करें डबब बनाई है तो आप सेकरिटी समर्यालती जैसे आपका paper यहां तक हुआ मैं बलब question 1 कि यहां तक आया question आपने उसमें client डाल दी और यह अगार जगार देखा बहुत सारे answer to लिखती यहां पर given लिखेंगे खत्रम कर देंगे आपको यहां पर छोड़ना ही है मतलब यहां पर जगा छोड़ीजिये और यहां से अगला question चुरू करिए हर question नए पेशी चुरू करे हर question नए पेशी चुरू करिए पर मैं आपकी copy एक अच्छी तरीक से रिपरज़ट हो क्यार आपको जो कोई सबसे पहले आता सारे वोई करिए आपके 50 number तक एक भी cutting नहीं चाहिए क्योंकि 50 number तक यार हर एक क्या आता है 50 number तक एक भी cutting नहीं होगी ना यार examiner भी धिला पड़ जाएगा यार ये बच्चा 80 लासकता है ये बच्चा 100% लासकता है तो और वो भी करेगा ठीक है यार दे दो आदर नमरी गलती होगी वो भी इंदो करेगा यार ये बच्चा 100% लासकता है इसको दे देते है इसको दे देते है माक्स तो एक impression माना है सबसे आदा यार बोर्ड के अदर मैं आपको यह कहूँगा कि यार हमारी preparation जादा हमारो confidence matter करता है preparation एतनी matter नहीं करता है सबमने preparation करता है पूरे साल चाह पढ़रा है किसी के अंदर जादर कम confidence होता है यार जिसके अंदर जादर जादर गॉदेंस होता है वो अच्छी से paper कर सकते है जादर मास्ट लिया सकते है जिसके अंदर नहीं है वो नहीं कर पाता तो यही tips थे मेरी फ्रांच आप लोगो के लिए, तो यही थी मेरी tips आप लोगो के लिए, यार तेखो 5 प्रेपर है असी चारसू नमबर का प्रेपर है यार 20 का इंटर्न वाले दे लते है, तो यार 400 नमबर का प्रेपर है आपके बास नमार्च के दिन नहीं गार रहा हूँ, तो 29 मार्च के बाद एक नए जोश के साथ आपको पक्ता ही जिलोना कि आपने अच्छा पेपर करके आयोगा और एक टेप यार जो आपको लांग जाजा है तो जेना जाता हूँ पेपर वो डिसकस निहीं करना आके यार मार्च कर रहे हैं दोस्तों तो डिसकस कर रहे हैं बहार आओ पेपर फाड़ दो कोई फ्रेंड बोले यार कि मैं क्या करूँ यार पेपर टेसे करते हैं करे इसरा पेपर बिसकस करते हैं उसका लो उसका भी फाड़ दो यार आपको अगर पेपर गंदा हो आपको अपना अपना एफ़र्ट डाल के अगले पेपर में बेस्ट करने है तो ठीके यार इसके साथ हम चलते हैं, बाए!